तो गाइस मैंने Ip Man 2 नाम से एक चाइनीज मूवी देखी जो कि आपको हिंदी लैंग्वेज में देखने को मिलती है। एंड ये एक फिल्म सीरीज है जिसमें आपको टोटल चार पार्ट देखने को मिलेगा। मैंने पहले पार्ट का रिव्यू पहले ही कर दिया है एंड ये दूसरे पार्ट का मैं रिव्यू कर रहा हूँ। एंड इसकी हिंदी डबिंग कैसी है सब कुछ इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे आपको पता चल सके कि Ip Man 2 मूवी कैसी है। तो चलिए मैं इस वीडियो को शुरू करता हूँ। तो गाइस सबसे पहले बिना किसी स्पॉइलर के इसकी स्टोरी के बारे में बात करते हैं। जब जो इप मैन है वो अपने होम टाउन को छोड़कर हांगकांग आता है तो वह एक मार्शल आर्ट का स्कूल खोलना चाहता है, पर हांगकांग में कुछ नियम है, यदि उसे मार्शल आर्ट का स्कूल खोलना है तो उसे वहाँ पर जो मार्शल आर्ट सिखाता है उसे सबसे पहले हराना होगा, उसके बाद ही वह मार्शल आर्ट का स्कूल खोल सकता है एंड लोगों को सिखा सकता है। एंड ट्विस्ट तभी आ जाता है जब वह चाइनीज मार्शल आर्ट की इज्जत के लिए एक फिरंगी से लड़ता है, मतलब उसे उस फिरंगी को हराना होगा, नहीं तो चाइना का नाम बदनाम हो जाएगा। तो हमारा इप मैन उस फिरंगी बॉक्सर को हरा पाता है या नहीं हरा पाता है, ये सब आपको इस फिल्म में देखने को मिलता है। तो मैं फिल्म को एक शब्द में रिव्यू करूँ तो बवाल फिल्म है, बहुत ही मज़ा आएगा आपको इस फिल्म देखने में। एकदम शुरू से अंत तक आपको बांधे रखता है एंड जरा सा भी बोर नहीं करता है। एक एक फ्रेम को बहुत मस्त से बनाया गया है और जिस तरह से इसमें ना मार्शल आर्ट का कोरियोग्राफ किया गया है वो बहुत ही अनदर लेवल में किया गया है, तो आपको देखकर बहुत ही मज़ा आता है। एंड सभी ने बहुत ही खतरनाक एक्टिंग की है, आप पर्सनली इमोशनली कैरेक्टर से कनेक्ट फील करते हैं एंड सभी ने बहुत ही बेहतरीन एक्टिंग की है। ओवरऑल प्रोडक्शन क्वालिटी की बात करें तो प्रोडक्शन क्वालिटी आपको अच्छी देखने को मिलती है, आपको डिसअपॉइंट नहीं करेगी। एंड इसकी हिंदी डबिंग अच्छी की गई है, आपको डिसअपॉइंट नहीं होगी। तो गाइस आप कुछ इंस्पिरेशनल वाला मूवी देखना चाहते हैं जिससे आप कुछ सीख सकते हैं तो इस मूवी को देखिएगा Ip Man 2। Ip Man 1 का मैंने पहले ही रिव्यू कर चुका हूँ। अब मेरा फाइनल वर्डिक्ट है इस फिल्म को लेकर। जी हाँ, आप एक डिसेंट फिल्म देखना चाहते हैं, ट्रू स्टोरी पर फिल्म देखना चाहते हैं जिसे देखकर आपको बहुत ही मज़ा आए एंड आप फिल्म से मतलब अंदर से जुड़े रहे फिल्म से, तो आपको ये फिल्म जरूर देखना चाहिए Ip Man 2। पहले इप मैन 1 को देखिएगा फिर Ip Man 2 को देखिएगा। तो मैं तो रिकमेंड करूंगा, हाईली रिकमेंड करूंगा कि आपको ये फिल्म जरूर देखना चाहिए। एंड आप इसे फैमिली के साथ देख सकते हैं, इसमें कुछ भी वल्गर सीन नहीं है तो इसे फैमिली के साथ देख सकते हैं। मैंने इप मैन 1 का लिंक ऊपर दे दिया है, आप वहां से जाकर इप मैन 1 का रिव्यू देख सकते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आप इस तरह के वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल में हमेशा देख सकते हैं। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।